इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।
हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल STUDY ROOF EDUCATION में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। ये प्रश्न CGTT 2020 के पहला पेपर कक्षा पहली से पाँचवीं तक के बाल विकास और शिक्षा शास्त्र भाग में आए हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, आक्रामकता का कारण सामाजिक हो सकता है न कि। ऑप्शन ए है मनोवैज्ञानिक, ऑप्शन बी है जीव विज्ञान, ऑप्शन सी है शरीर विज्ञान संबंधी और ऑप्शन डी है बी और सी दोनों। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, बी और सी दोनों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कथन के समूह से आप पूर्ण सहमत हैं? पहला, एक कक्षा जिसमें विभिन्न प्रकार के सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक पृष्ठभूमि के बच्चे शामिल हैं, सभी के अभिगत अनुभवों को बढ़ाता है। दूसरा है, बच्चे अपने साथियों से अनेक कौशल सीखते हैं। तीसरा है, विकास और वृद्धि एक समान दर से आगे बढ़ता है। चौथा है, अनुबंधन का सिद्धांत समस्या के अचानक समाधान की वकालत करता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, कथन एक और दो। कथन एक और दो आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला प्रश्न है, बाल विकास के किस अवस्था को भाषा सीखने की सर्वोत्तम अवस्था कहा जाता है? पहला है शैशव अवस्था, दूसरा है पूर्व बाल्यावस्था, तीसरा है मध्य बाल्यावस्था और चौथा है उत्तर बाल्यावस्था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, पूर्व बाल्यावस्था। भाषा सीखने की सर्वोत्तम अवस्था पूर्व बाल्यावस्था होती है। अगला है, समाजीकरण की प्रकृति क्या है? ऑप्शन ए है अचेतन प्रक्रिया, ऑप्शन बी है कभी-कभी होने वाली, ऑप्शन सी है अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया और ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया। समाजीकरण की प्रकृति अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया होती है। अगला है, एक शिक्षक विद्यार्थी को समझाते हैं कि उन्हें दूसरों के दृष्टिकोण से उत्तेजित नहीं होना चाहिए, भले ही उनके दृष्टिकोण स्वयं से विपरीत क्यों ना हो। यह विद्यार्थी के किस पक्ष को ध्यान दे रहा है? ऑप्शन ए है संज्ञानात्मक पक्ष, दूसरा है संवेगात्मक पक्ष, शारीरिक विकास और सामाजिक विकास। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, संवेगात्मक विकास। अगला प्रश्न है, विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों के संदर्भ में क्षति क्या है? ऑप्शन ए है जन्म से विकारयुक्त ऊतक, ऑप्शन बी है शरीर के किसी अंग के भाग का न होना या उनकी कार्यक्षमता कम होना, ऑप्शन सी है परिवेश में सामंजस्य स्थापित करने में होने वाली समस्या और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, जन्म से विकारयुक्त ऊतक। विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों के संदर्भ में क्षति का अर्थ होता है जन्म से विकारयुक्त ऊतक।
अगला प्रश्न है, एक शिक्षक के शिक्षण प्रक्रिया किस प्रकार के ज्ञान पर केंद्रित हो? ऑप्शन ए है आगमनात्मक, ऑप्शन बी है प्रयोगमूलक, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, रूपा की आंखों की कार्निया सूख गई और उसे दिखाई देना बंद हो गया। आप रूपा को किस प्रकार के अंतर्गत रखकर कार्य करेंगे? ऑप्शन ए है अपंगता, ऑप्शन बी है क्षति, ऑप्शन सी है अक्षमता, ऑप्शन डी है सामान्य। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अपंगता। अगला प्रश्न है, बी एफ स्किनर के अनुसार बच्चों की भाषाई विकास निम्नलिखित का परिणाम है। ऑप्शन ए है व्याकरण का प्रशिक्षण, ऑप्शन बी है अनुकरण और पुनर्बलन, ऑप्शन सी है जन्मजात योग्यताएं और ऑप्शन डी है परिपक्वन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी अनुकरण एवं पुनर्बलन। अगला प्रश्न है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए समावेशी शिक्षा प्रायोजन रखा गया है जिसका मुख्य उद्देश्य है। ऑप्शन ए कक्षा में सहयोग की भावना बढ़ी, ऑप्शन बी उन्हें सहानुभूति का भाव मिल सके, ऑप्शन सी जीवन की सामान्य प्रक्रियाओं से तालमेल बिठाकर सीख सके और ऑप्शन डी है उन्हें शिक्षित कर सकें। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी जीवन की सामान्य प्रक्रियाओं से तालमेल बिठाकर सीख सके। समावेशी शिक्षा का प्रायोजन इससे पूर्ण होता है। अगला प्रश्न है, बच्चों के सामाजिक भावनात्मक संबंध बनाने की कठिनाई की समस्या को एक शिक्षक कैसे पहचाने? भिन्न भिन्न परिस्थितियों में उनके व्यवहार का अवलोकन करें, अनुमान लगाकर, माप कर, पालकों से पूछकर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए भिन्न भिन्न परिस्थितियों में उनके व्यवहारों का अवलोकन कर कर। अगला प्रश्न है, बुद्धि और विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं। ऑप्शन ए है अनुवांशिकता, ऑप्शन बी है भौतिक दशाएं, ऑप्शन सी है सामाजिक और सांस्कृतिक दशाएं और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। बुद्धि और विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं अनुवांशिकता, भौतिक दशाएं और साथ ही सामाजिक और सांस्कृतिक दशाएं। अगला प्रश्न है, मिट्टी से खिलौना बनाने के दौरान एक बालिका को अपने कौन से कौशल का विकास करने का अवसर मिलेगा? ऑप्शन ए है स्थूल गत्यात्मक कौशल, ऑप्शन बी है सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल, ऑप्शन सी है सूक्ष्म गत्यात्मक कौशल और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल। अगला प्रश्न है, मूर्त परिस्थितियों के माध्यम से समझने लग जाना निम्नलिखित में से किस अवस्था से संबंधित है? ऑप्शन ए बाल्यावस्था में सामाजिक विकास, बाल्यावस्था में बौद्धिक विकास, किशोरावस्था में सांवेगिक विकास और किशोरावस्था में बौद्धिक विकास। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी बाल्यावस्था में बौद्धिक विकास। मूर्त परिस्थितियों के माध्यम से समझने की क्षमता को बाल्यावस्था का बौद्धिक विकास कहा जाता है। अगला प्रश्न है, सामाजिक विकास अनिवार्य रूप से एक विषय है।
ऑप्शन ए है सामाजिक व्यवस्था की मांगों का अनुपालन, ऑप्शन बी है सामाजिक व्यवस्था के उद्देश्यों के साथ स्वयं के उद्देश्यों का एकीकरण, ऑप्शन सी है सामाजिक सुरक्षा और स्वीकार्यता की उपलब्धि और ऑप्शन डी है सामाजिक वृत्ति का विकास। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, सामाजिक व्यवस्था के उद्देश्यों के साथ स्वयं के उद्देश्यों का एकीकरण। यह सामाजिक विकास के अनिवार्य रूप का एक विषय है। अगला प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए है सरकारी शिक्षक स्कूल के अलावा ट्यूशन नहीं ले सकते। ऑप्शन बी है बच्चों की मुफ्त शिक्षा देने की जिम्मेदारी केंद्र व राज्य की है। ऑप्शन सी है विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को मुफ्त शिक्षा की उम्र को चौदह से बढ़ाकर अट्ठारह कर दी गई। और ऑप्शन डी है बच्चे अपने उम्र के अनुसार स्कूल में प्रवेश ले सकते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, सरकारी शिक्षक स्कूल के अलावा ट्यूशन नहीं ले सकते। यह आपके शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार इसमें सही नहीं है। अगला प्रश्न है, अच्छा अभिगम निर्भर करता है ऑप्शन ए शिक्षक पर, ऑप्शन बी है छात्रों के सक्रिय रुचि पर, ऑप्शन सी है अच्छे शिक्षण विधियों पर, ऑप्शन डी है शिक्षक सहायक सामग्रियों के न्यायोचित उपयोग पर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, छात्रों के सक्रिय रुचि पर। अच्छा अभिगम निर्भर करता है छात्रों के सक्रिय रुचि पर। अगला प्रश्न है, बालक के बौद्धिक विकास से तात्पर्य है समझ, कल्पना, तर्क, उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। बालक के बौद्धिक विकास से तात्पर्य समझ, कल्पना और तर्क ये सभी शामिल होते हैं। अगला प्रश्न है, पाठ्यक्रम के निर्माण का आधार है। ऑप्शन ए है शिक्षा का उद्देश्य, ऑप्शन बी है सामाजिक आवश्यकताएं, ऑप्शन सी है उपरोक्त ए और बी और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, उपरोक्त ए और बी। पाठ्यक्रम के निर्माण का आधार शिक्षा का उद्देश्य और सामाजिक आवश्यकताएं होती है। अगला प्रश्न है, अभिगम के निम्नतम स्वरूप का उदाहरण है। ऑप्शन ए है मूल प्रवृत्ति व्यवहार, ऑप्शन बी है अनुबंधित अनुक्रिया, ऑप्शन सी है अंतःप्रज्ञात्मक व्यवहार और ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, क्या शिक्षण अभिगम अंतःक्रियाओं को सुधारने हेतु निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति उत्तर किशोरावस्था के विकास से संबंधित है? ऑप्शन ए है क्रिया आधारित प्रस्तुति, ऑप्शन बी है कक्षा के अनुकरणात्मक कार्य, ऑप्शन सी है विचारों के मुक्त आदान प्रदान के साथ आदर्शीकरण, ऑप्शन डी है दत्तवाचन एवं लेखन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, विचारों के मुक्त आदान प्रदान के साथ आदर्शीकरण। अगला प्रश्न है, सीखने की वह प्रक्रिया जिसमें बच्चा नए ज्ञान को अपने पुराने स्कीमा में शामिल कर लेता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए समायोजन, ऑप्शन बी आत्मसातीकरण, ऑप्शन सी व्यवस्थापन और ऑप्शन डी संतुलनीकरण। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी आत्मसातीकरण। सीखने की प्रक्रिया में बच्चा अपने ज्ञान को पुराने स्कीमा में शामिल कर लेता है, उसे आत्मसातीकरण कहा जाता है। अगला प्रश्न है, बच्चों को दिया गया ऐसा कार्य जो उनके स्तर से थोड़ा मुश्किल हो, वे बेहतर जुड़ते और सीखते हैं। ले वाइगोत्स्की ने उपरोक्त कथन में बालकों के विकास के किस क्षेत्र को इंगित किया है? Option A schema, option B संभावित विकास का क्षेत्र, ऑप्शन सी वास्तविक विकास का क्षेत्र, ऑप्शन डी समीपस्थ विकास का क्षेत्र। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी समीपस्थ विकास का क्षेत्र। अगला प्रश्न है, पियाजे के अनुसार बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है। ऑप्शन ए है आठ से पंद्रह वर्ष, सात से ग्यारह वर्ष, ऑप्शन सी है जीरो से आठ वर्ष और ऑप्शन डी है पंद्रह से अट्ठारह वर्ष। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी पियाजे के अनुसार बच्चों के संज्ञानात्मक विकास का मूर्त सक्रियात्मक अवस्था सात से ग्यारह वर्ष होती है। अगला प्रश्न है, स्केफोल्डिंग से तात्पर्य है वह कार्य जो बालक स्वयं आसानी से कर पाता है, मित्रों की मदद से कर पाता है, शिक्षकों की मदद से कर पाता है, स्वयं करने में असमर्थ होता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी शिक्षकों की मदद से कर पाता है। स्केफोल्डिंग से तात्पर्य ऐसा कार्य जो बालक शिक्षकों की मदद से कर पाता है। अगला प्रश्न है, जीन पियाजे के अनुसार किस अवस्था से भाषा योग्यता एवं संप्रेषणशीलता का सर्वाधिक विकास होता है? ऑप्शन ए है इंद्रिय जनित गामन अवस्था, पूर्ण संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। जीन पियाजे के अनुसार अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था भाषा योग्यता और संप्रेषणशीलता का सर्वाधिक विकास होता है। अगला प्रश्न है, सामाजिक विकास से संबंधित किस चरण में व्यक्ति समूह, समाज और राष्ट्र के बृहत्तर हितों में अपने हितों का त्याग कर सकता है? पहला है उत्तर बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था और वृद्धावस्था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी किशोरावस्था। अगला प्रश्न है, कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था बालकों के नैतिक विकास की अवस्था होती है? ऑप्शन ए है कानून एवं व्यवस्था अभिविन्यास, ऑप्शन बी है स्वकेंद्रित समाज केंद्रित अभिमुखता, ऑप्शन सी है सामाजिक अनुबंध अभिमुखता और ऑप्शन डी है दंड तथा आज्ञापालक अभिमुखता। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी स्वकेंद्रित समाज केंद्रित अभिमुखता। अगला प्रश्न है, सीखने की प्रक्रिया जिसमें लर्नर्स को शुरू में उनके द्वारा प्रदर्शित क्षमताओं से अंतिम अपेक्षित व्यवस्था तक ले जाया जाता है। ऑप्शन ए है बैंकिंग मॉडल, ऑप्शन बी है प्रोग्रामिंग मॉडल, ऑप्शन सी है रचनावादी और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी प्रोग्रामिंग मॉडल। सीखने की प्रक्रिया जिसमें लर्नर्स को शुरू में उनके द्वारा प्रदर्शित क्षमताओं से अंतिम अपेक्षित व्यवस्था तक ले जाया जाता है, इसे प्रोग्रामिंग मॉडल कहा जाता है।
और आखिरी प्रश्न है, संज्ञानात्मक विकास का अर्थ है व्यक्तिगत विकास, अभियोग्यता विकास, बच्चे का विकास और शारीरिक कौशल का विकास। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, अभियोग्यता का विकास। तो ये हुआ सी जी टी टी 2020 में पूछे गए 30 महत्वपूर्ण प्रश्न। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।